आज मैं बनाऊंगी Paryushan के लिए लंच रेसिपी, जिसमें हम बनाएंगे Dahi Vale Chawal ki kani, जिसे गैस कहते हैं, साथ में ड्राई तुअर की सब्जी और थेपला बनाएंगे। ये कॉम्बो रेसिपी को आप चाहो तो चौवियार के लिए भी बना सकते हो, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है।
जय जिनेन्द्र, welcome to my Jain recipe. मैं हूँ जीनल। तो चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं।
अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और साथ ही बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करिए, उससे मेरी वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। सबसे पहले Dahi Vale Chawal ki kani बनाने के लिए मैंने यहाँ थ्री फोर्थ कप कमुद की कनी ली है। आप चाहो तो बासमती कनी भी ले सकते हो, या फिर इस तरह की कनी नहीं है तो आप नॉर्मल जो भी चावल खाते हो उसको आप थोड़ा मिक्सचर में ग्राइंड करके बारीक कर लेंगे। अब इससे हम तीन से चार बार वॉश कर लेंगे और वॉश करने के बाद इसे हम पंद्रह से बीस मिनट के लिए भीगने के लिए रख देंगे। और आज हम जो लंच रेसिपी बना रहे हैं उससे हम चार थाली सर्व कर सकते हैं। देखिए, मैंने यहाँ आधा कप तुअर को तीन से चार घंटे के लिए गर्म पानी में भिगो दी थी। अब इसे हम बॉईल करने के लिए रख देंगे। तो ये पानी निकाल देना है। अब कुकर में तुअर डाल देंगे और आधी टीस्पून नमक डाल देंगे और डेढ़ कप पानी ऐड कर देंगे और कुकर बंद करके दो सीटी हाई फ्लेम पर और चार सीटी स्लो फ्लेम पर लगाकर तुअर को हम बॉईल कर लेंगे। देखिए, यहाँ चावल की कनी भी अच्छे से भीग गई है और मैंने यहाँ टोप में चार कप पानी गर्म करने रख दिया है। अब पानी इस तरह गर्म हो जाने के बाद चावल की कनी ऐड कर देंगे और एक बार मिक्स कर देंगे। अब इसमें एक टीस्पून नमक डाल देंगे और चम्मच से एक बार मिक्स कर लेंगे और दस से बारह मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे। आप चाहो तो चावल की कनी को कुकर में भी पका सकते हो। अब मैंने यहाँ एक कप दही लिया है और इसमें एक कप पानी ऐड कर देंगे और इसकी हम छाछ बना लेंगे। दही हम हल्का खट्टा यूज़ करेंगे। देखिए, छाछ बनकर रेडी है। अब इसे हम साइड में रख देंगे और यहाँ दस मिनट में देखिए चावल की कनी भी पक गई है और इस तरह हाथ से थोड़ा प्रेस करके चेक कर लेंगे। अब इसमें जो हमने छाछ बनाई थी वो ऐड कर देंगे और मिक्स करके वापस हमें पाँच से सात मिनट के लिए पकने देना है, जिससे छाछ का खट्टापन कनी में आ जाएगा। देखिए, पाँच मिनट पकाने के बाद कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो, अभी हल्की पतली है पर ये ठंडी होने के बाद थोड़ी गाढ़ी हो जाती है। अब इसमें एक टेबलस्पून मलाई ऐड करेंगे और एक टीस्पून रोस्टेड जीरा पाउडर भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करके एक से डेढ़ मिनट के लिए पकने देंगे, जिससे मलाई भी अच्छे से पिघल जाएगी। थोड़ी सी मलाई ऐड करने से ये गैस बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। अब Dahi Vale Chawal ki kani बनकर रेडी है, तो अब गैस बंद कर देंगे और थेपला का आटा लगाएंगे। यहाँ मैंने डेढ़ कप गेहूँ का आटा लिया है। अब इसमें वन फोर्थ टीस्पून नमक, आधी टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर, वन फोर्थ टीस्पून हींग और वन एथ टीस्पून अजवाइन पाउडर ऐड करेंगे और एक टेबलस्पून ऑयल डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। वैसे थेपले तो हर किसी के घर में बनाए जाते हैं, पर कभी-कभी थेपला टूट जाता है या फिर हार्ड बन जाते हैं, तो उसके लिए थेपला का आटा एकदम परफेक्ट होना बहुत ज़रूरी है। अब हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर मीडियम सॉफ्ट आटा लगाएंगे। थेपला का आटा भी हमें रोटी जैसा ही लगाना है, बहुत ज़्यादा कड़क आटा नहीं लगाना है। देखिए इस तरह सॉफ्ट आटा लगाएंगे। अब थोड़ा सा ऑयल डालकर आटे को चिकना कर देंगे और आटे को ढककर पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देंगे। देखिए यहाँ तुअर भी बॉइल्ड हो चुकी है और इस तरह दो उंगली के बीच में प्रेस करके चेक कर लेंगे। इस तरह अच्छे से पकनी चाहिए। अगर नहीं पकी है तो आप दो से तीन सीटी और लगाएंगे और तुअर को अच्छे से बॉईल कर लेंगे। अब जो बॉईल करने वक्त कुकर में पानी था वो निकाल देना है। मैंने यहाँ तुअर में ऐड करने के लिए दो टेबलस्पून इमली का पल्प लिया है और पल्प बनाने के लिए थोड़ी सी इमली को गर्म पानी में पाँच से सात मिनट के लिए बॉईल कर लेना है, फिर छान कर पल्प बनाएंगे। अब तुअर बनाने के लिए कढ़ाई में डेढ़ टेबलस्पून सरसों का तेल लिया है। आप चाहो तो कोई भी कुकिंग ऑयल ले सकते हो। अब इसमें वन फोर्थ टीस्पून राई डालकर राई को चटकने देंगे। राई चटक जाने के बाद वन फोर्थ टीस्पून जीरा डाल देंगे। अब इसमें वन एथ टीस्पून हींग, वन फोर्थ टीस्पून हल्दी पाउडर और वन एथ टीस्पून अजवाइन ऐड करेंगे, जिससे तुअर डाइजेस्ट होने में आसान रहेगा। अब इसमें दो टीस्पून बेसन ऐड करेंगे और हल्का रोस्ट कर लेंगे। और बेसन हल्का रोस्ट हो जाने के बाद जो बॉईल की थी वो तुअर ऐड कर देंगे और एक बार मिक्स कर लेंगे। और तुरंत हम आधा कप पानी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम स्लो टू मीडियम रखेंगे। अब जो हमने इमली का पल्प बनाया था वो ऐड करेंगे और दो टेबलस्पून गुड़ भी ऐड करेंगे, आधी टीस्पून लाल मिर्च पाउडर और आधी टीस्पून धनिया जीरा पाउडर ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स करके तीन से चार मिनट के लिए उबलने देंगे। साथ में वन फोर्थ टीस्पून नमक भी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। नमक हमने बॉईल करने वक्त भी ऐड किया था, इसलिए नमक ध्यान रख के ऐड करेंगे। कंसिस्टेंसी आप देख सकते हो। अगर पानी कम लग रहा है तो आप थोड़ा सा पानी ऐड कर सकते हो। अब हमारी तुअर की सब्जी बनकर रेडी है। अब हम थेपले के आटे को चेक कर लेंगे और एक बार अच्छे से मसल देंगे। देखिए आटा एकदम सॉफ्ट हो गया है। अब इसमें से हम मीडियम साइज़ के बारह से तेरह लोई बनाएंगे और सूखे आटे में रोल करके फिर इसे पतले पतले बेल देंगे। देखिए थेपला का आटा इस तरह हमें नरम लगाना है और सूखा आटा लेकर बेलेंगे, जिससे ये थेपला एकदम सॉफ्ट बनेंगे। बेलने के बाद थेपला की थिकनेस आप देख सकते हो। अब इसे हम रोस्ट करेंगे। रोस्ट करने के लिए मैंने आयरन का तवा लिया है और तवा मीडियम गर्म होना चाहिए। अब थेपले को तवे पे डाल देंगे और इस तरह बबल्स आने के बाद साइड चेंज कर देंगे और गैस की फ्लेम हाई कर देंगे। और नीचे की साइड इस तरह हल्के ब्राउन स्पॉट आने के बाद थोड़ा सा ऑयल डाल के साइड चेंज कर देंगे और ऊपर से इस तरह थोड़ा प्रेस करते हुए रोस्ट कर लेंगे।
और वापस साइड चेंज कर देंगे। देखिए थेपला रोस्ट होकर तैयार है। एक थेपला रोस्ट होने में फोर्टी टू फिफ्टी सेकेंड लगती है। तो हम थेपला साथ में बेलेंगे और रोस्ट भी करेंगे, दोनों काम साथ में कर सकते हैं। जब हम थेपला तवे पे डालें तब गैस की फ्लेम मीडियम रहेगी और हल्के बबल्स दिखने के बाद साइड चेंज कर देंगे और फिर तुरंत हम गैस की फ्लेम हाई कर देंगे और तेल डालकर रोस्ट कर लेंगे। तो ये थेपला कभी भी हार्ड नहीं बनेगा। देखिए मैंने सारे थेपले बना दिए हैं। अब हम सर्विंग प्लेट में सर्व करेंगे। तो हम प्लेट में पहले Chawal ki kani को सर्व कर देंगे और तुरंत हम ऊपर थोड़ा सा रोस्टेड जीरा पाउडर डाल देंगे और ऊपर थोड़ा सा घी डालकर फिर सर्व करेंगे। साथ में हम तुअर की खट्टी मीठी सब्जी सर्व करेंगे। तुअर की जगह आप चाहो तो मूंग भी बना सकते हो या फिर कोई भी पल्सेस बना सकते हो और गर्मा गर्म थेपला पे घी डालकर सर्व करेंगे। तो आप भी ये मज़ेदार कॉम्बो को Paryushan में एक बार घर पर ज़रूर ट्राई करना, सबको बहुत पसंद आएगा।
Thank you so much for watching.